नमस्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज हम छोटे बच्चे के स्वेटर का फ्रंट पार्ट बनाएंगे फ्रंट पार्ट से ऐसे ही बनेगा बस हमें यहां गला बनाना है तो यह मैंने यहां तक कंप्लेट कर लिया है देखें और इस समय फ्रंट पार्ट यहां तक बन गया है इसका आस्तिन घटाया जा चुका है और तीन लाइन बनाने के बाद आस्तिन घटा है और यह इस समय छे लाइन बन चुका है और हम रॉंग साइट पे हैं तो ऐसे पर्ल वाइस स्लाइड आलेंगे उन दूसरी और करेंगे और चार फंदा सीधा बनेंगे और अब नौ फंदा उल्टा बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ फंदा उल्टा बनाने के बाद अब बीच के पच्चिस फंदेंगे सीधा बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौद़व पंद्रह गृजुश्य। 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 25 फंदा सीधा बनाने के बाद 9 फंदा उल्टा बनाएंगे 3, 4, 5, 6, 9 फंदा उल्टा बनाने के बाद लास्ट के 5 फंदे बर्डर हैं उन्हें सीधा बना लेंगे और अब हम राइट साइड में हैं फिर शुरू के हम 5 फंदे पर्लवाज डाल के और हम 5 फंदे सीधे बना लेंगे और फिर अगले 5 फंदों में हमें डिजाइन डालना है पांच फंदा हम दूसरे रंग के उनसे सीधा बनाने के बाद 31 फंदा सीधा बनाएंगे और अगले 5 फंदों में हमें डिजाइन डालना है और लास्ट के छे फंदे सीधे पहले रंग के उनसे इस तरह डिजाइन बनाते हुए बीच में हमें ये उल्टे फंदों की तीन धारियां डालने है डिजाइन के बाद 3 फंदा उल्टा बनाएंगे और उसके बाद बीच के 25 फंदे सीधे पीछे से ये 25 फंदे सीधे बुनने से आगे से उल्टे फंदों की धारी आ जा रही है इस तरह हम तीन धारियां बना लेंगे 25 फंदा सीधा बुनने के बाद 3 फंदा उल्टा उसके बाद 5 फंदा दूसरे रंगे उन से सीधा फिर एक फंदा पहले रंगे उन से उल्टा और लास्ट के 5 फंदे सीधे रंग साइड से किनारे किनारे 5 फंदों को हम सीधा बुनेंगे बादर के लिए फिर 9 फंदों को जिस रंग से है उस रंग से सीधा उल्टा और बीच के 25 फंदों को हम सीधा बुनेंगे पीछे से 25 फंदों को सीधा बुनने से ये उल्टी फंदों की धारियां आ गई हैं देखे तीन धारियां बन चुकी हैं और हमारा आस्तिन पे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 धारियां आ गई हैं तो अब इस लाइन में हमें पीछे से 25 फंदे सीधे बुनने से ये उल्टे फंदों की धारियां आ गई हैं तो इस समय तीन धारियां कम्प्रीट हो गई हैं और किनारे पे आस्तिन पे 9 धारियां हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो तो इस समय हमें किनारे के पांच फंदों को सीधा बुन लेना है ये बाडर के पांच फंदे सीधे बुन ले गए और बीच के पंदर फंदे छटवा फंदा और साथवा फंदा बुना और छटे फंदे को इसके उपर चला दिया तो एक फंदा घट गया इस तरह हमको पंदर फंदे घटाने हैं ये दो तीन इसी तरह करते हुए हमें पंदर फंदे घटा लेने हैं बीच के पंदर फंदे घट गए और बाकी फंदों को सीधा बुनेंगे और डिजाइन को कायम रखेंगे ये डिजाइन कंप्लीट होने के बाद अगला डिजाइन हमें नहीं बनाना है क्योंकि वो दोनों डिजाइन गले पे आ रहा है अगला डिजाइन हमें सत्रा धारी कंप्लीट होने के बाद देखिए अगला डिजाइन बन रहा है तो सत्रा धारी कंप्लीट होने तक मैं आपको दिखाओंगे देखिए फ्रांट्स ये सत्रा उल्टे फंदो की धारियां बन चुकी हैं और इस लाइन में सत्रा लाइन कंप्लीट होने के बाद अब इस लाइन में हमें ये फूल बनाना है फुल आठ लाइन पे बनके त्यार होता है यानि छे लाइन और हमको ऐसे उल्टे फंदो की धारियां हमको छे और बनाना है टोटल तेज बनाना है दोनों तरफ एक एक फुल और बनेगा और ये स्वेटर कम्प्रीट हो जाएगा तो मैं आपको तेज धारियां बनाके दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट्स ये फर्स्ट पार्ट भी बनके त्यार हो गया है और इसमें भी तेज उल्टे फंदो की धारियां हो गए है और अब हमको इन्हें दोनों सीधा सीरा जो है जोइंट करने का वही तरीका है दो फंदो को लेंगे दो फंदो को एक साथ दोनों सीलाईयों में से एक एक फंदे को लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे फिर एक एक फंदा दोनों सीलाईयों में से लेंगे उल्टा फंदा बनाएंगे और पीछे वाला फंदा जो है उसे चढ़ा कर इसके उपर कर देंगे फिर दोनों सलाईों से एक एक फंदा लेंगे और पीछे वाले फंदे को आगे वाले पर चढ़ाते जाएंगे देखिए फ्रेंट्स दोनों पल्ले आपस में जुड़ गया है अब इन धागों को आपस में इसे बार देंगे और इसे अंदर की तरफ इसे कर देंगे और अब हमें इन दोनों पार्ट्स की भी आपस में सिले आपस में हम इने जुड़ देंगे तरीका वही है दो फंदा लिया दो का एक किया फिर एक एक सलाई में से एक एक फंदा लिया दो का एक किया पिछला फंदा आगे वाले पर चढ़ा दिया इसी तरफ इसको भी हम जोड़ देंगे देखिए फ्रेंट्स कंधे जोड़ दिये गए हैं और यह स्वेटर त्यार है अब हमें बस इसकी साइड में सिलाई करनी है अब हमें बस इसकी साइड में सिलाई करनी है अब हमें बस इसकी साइड में बस इसकी साइड में बस इसकी साइड में सिलाई करनी है साथी चोटे बच्चे का हाफ स्वेटर त्यार हो गया इसमें हमें बार्डर कंधे पर और गले पर कितने फंदे उठाय जाए इसका कोई टेंशन नहीं है स्वेटर के साथी साथ ये बार्डर बनता चला गया है बच्चे का स्वेटर आपके सामने है यदि आपको ये स्वेटर अच्छा लगा हो तो आप भी अपने बच्चे के लिए इसे बनाएए इसे लाइक कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए अपने दोस्तों में अपने रच्टेदारों में शेर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद